जिस दिन मोदी संसद में शिव शंकर बन कर डोलेंगे तू क्या तेरे अप्पा जी थी बंदे मात्रम बोलेंगे और अब वो पंक्तिया सुना रहा हूं जिसके लिए मुझे जाना जाता है यूट्यूब पर दसलाख लोगों ने जिन पंक्तियों पर मुझे सनहे दिया आज आजमगड में सुना रहा हूं इधर हम भारत माता की जय बोलते हैं तिरेंगे जंडे की शान में कविता में पढ़ते हैं लेकिन एक बाकाईदा निर्वाचित संसद है हैदरबाद का वो संसद में जाकर संविधान की शप्त उठाता है और बाहर आकर ये कहता है कि कोई मेरी गर्दन पर छूरी रख दे तो भी मैं भारत माता की जय नहीं बोलूँगा आप सब लोग उनका नाम जानते होंगे मैं किसी के बाप से डरने वाला नहीं हूँ मैं भी सर्याम नाम बोल रहा हूँ हैदरबाद के वो संसे दसलत दीनों में सी जो ये कहते हैं कि मैं भारत माता की जय नहीं बोलूँगा अब्दुल गफार ललकार ना चाहता है जवाब देना चाहता है कि तूने कहा सुना हमने अब मन टटोल कर सुन ले तू और सुन सुनो गदार हुए सी ही कान खोल कर सुन ले तू और अब जितना भी आकरोश हो मेरे आजम गड़ के भाईयों मीडिया देख रहा है पुरा विश्व सुन रहा है अपने आक्रोश की तालिया चार पंतियों में लोटा ला कि तूने कहा सुना हमने अब मन टटोल कर सुन ले तू सुन सुनो गद्दार वेसी कान खोल कर सुन ले तू कि तुमको शायद तुमको तुमको शायद इस हरकत पे शरम नहीं है आने की रिख तूने हिम्मत कैसे की मा की चाहिए नहीं लगाने की भारत भूमी यहां सिरी नहां बसे हर्शामी में अगली पंक्ती में अगर फिर जल जला पैदा कर दू तो जितने भी देश बक्त लिया खड़े है पुर्जोर ताली में समर्तन करना है द्राबाद के चार मिनार तक आवाज गूजी चाहिए कि तूने कहा तूने कहा सुना हमने अब वो कता वंदे मातरम नहीं बोलूँगा भारत भाता की जय नहीं बोलूँगा मैं जवाब देना चाहता है कि तूने कहा सुना हमने अब मन टटोल कर सुन ले तू सुन सुनो गद्दार ओवे सी कान खोर कर सुन ले तू तूम को शायद इस हरकत पे शरम नहीं है आने की तूने हिम्मत कैसे की मा की जई नहीं लगाने की तो जिस दिन मोदी संसद में जिस दिन मोद्य संसद में शिव शंकर बनकर डोलेंगे तू क्या तेरे अब पाजी थी बंदे मात्रम बोलेंगे तक तेरे नापाती रादे मिल जाएंगे माती में ये है भारत भूम यहां स्रीराम से हर छादी में